Hello everyone, welcome back to my channel. तो अभी रिसेंटली मैंने ख़रीदा है Juicer. तो Juicer क्यों ख़रीदा है मैंने? सर्दियाँ आ चुकी है और मुझे सर्दियों में पीना है गाजर और बीटरूट का जूस, अपनी हेल्थ बनानी है, इसलिए मैं लेके आ गई हूँ एक Juicer जो कि मेरे बजट में है। तो प्राइस जो लिखा है उसके ऊपर four thousand seven seven hundred कुछ प्राइस लिखा हुआ है, बट ये मुझे मिला थ्री थाउजेंड में। मैंने लोकल स्पार हाई हाइपर मार्केट से लिया है, ऑनलाइन नहीं मंगवाया है इसको। मुझे देख के लेना था और मैं वहाँ ऐसे रैंडमली गई थी तो मुझे दिख गया तो मैं ले आई। तो यहाँ पे मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँगी, तो आप देख लीजिए इसकी पैकिंग वगैरह। इसके वायर की लेंथ भी काफ़ी अच्छी खासी है और कुछ इस तरीके से ये छोटा सा कॉम्पैक्ट सा Juicer है जो आपके किचन में आराम से फिट हो जाएगा। अब मैं धीरे धीरे इसके पार्ट्स हटा रही हूँ। तो ये मुझे कुछ पार्ट्स मिले हैं, तो जो मैंने पीछे लगाया है उसमें वेस्ट कलेक्ट होता है, ये आगे लगाने वाला है जिसमें आप जूस कलेक्ट करते हो, और इसके ऊपर से ये कवर भी मिला है अगर आपको जूस थोड़ी देर के लिए रखना है। वैसे तो जूस फ्रेश ही निकाल के पीना चाहिए, बट अगर आपको रखना है तो आप उसको ऊपर से क्लोज़ कर सकते हो। और इसका जो माउथ है वो भी काफ़ी बड़ा है, जो कि मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी इसमें। तो सारे पार्ट्स को मैं धो लूँगी पहले अच्छे से निकाल के, उसके बाद मैं इसमें आपको जूस भी निकाल के दिखाऊँगी। तो ये कुछ इस तरीके से फ़िट होगा जो भी इसके पार्ट्स हैं। और ये ऊपर से इसकी जो छन्नी है जिससे जूस छन के निकलेगा वो मैंने फ़िट कर दिया है। ऊपर वाला पार्ट मैं इस तरीके से फ़िट कर दूँगी और ये जो स्टील का आप देख रहे हैं इससे ये Juicer एकदम अच्छे से लॉक हो जाएगा, बिल्कुल हिलेगा नहीं इधर उधर। और मैंने वेस्ट कलेक्ट करने वाला फ़िट कर दिया है और सामने जूस कलेक्ट करने वाला मैंने लगा दिया है। तो सब कुछ मैंने धो लिया है। अब हम शुरू करते हैं जूस निकालना इसमें। तो आज मैं इसमें निकाल रही हूँ गाजर और चुकंदर का जूस। तो मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ कि जिस पर्पज़ के लिए मैं लाई हूँ क्या वो पर्पज़ मेरा फुलफ़िल हो रहा है इसमें। तो आप लोग देख लीजिए कि कैसे जूस निकलता है। और इसमें जो ये गोल गोल घुमाने वाला है ये वन ज़ीरो टू कुछ इस तरीके से नंबर लिखा हुआ है। तो वन पे तो अगर आप सॉफ्ट फ्रूट्स का निकाल रहे हैं तो वन आपको प्रेस करना है, अगर हार्ड का निकाल रहे हैं तो दो पे प्रेस करना है। तो इस टाइम पे मैं आपको दिखा रही हूँ जूस निकालने के बाद इस Juicer की हालत। इस टाइम पे मैं खुश नहीं थी फ़र्स्ट टाइम यूज़ करने के बाद, क्योंकि गाजर का जूस इसमें बिल्कुल नहीं निकल रहा था। वो एज़ it is इस तरीके से उसके पीसेस रह रहे थे और वो छन भी नहीं रहा था और ये छन्नी में वो फंस रहा था, जिससे जूस बाहर ही नहीं आ पा रहा था। तो मैं बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट हो गई थी। और ये जो वेस्ट निकला है उसमें भी आप देख सकते हैं जूस थोड़ा-थोड़ा बच रहा है। तो मैं उस टाइम पे बहुत ही आ, मतलब दुखी हो गई थी, क्योंकि मैं पैसे लगा के ये Juicer लाई थी एक पर्पस के लिए, और वो पर्पस मुझे फुलफ़िल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा था। बट आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं सेकंड टाइम इसको यूज़ करूँगी, फिर मैं आपको दिखाऊँगी। अभी तक मैं इसको दो बार यूज़ कर चुकी हूँ और अभी तक मैंने इसमें सिर्फ हार्ड सब्जियाँ यूज़ की थी। अब मैं इसमें सॉफ्ट चीज़ यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं निकाल रही हूँ, ये नेक्स्ट डे की वीडियो है। तो सबसे पहले मैं निकाल रही हूँ इसमें ये क्यूकम्बर, खीरे का जूस। तो खीरे के लिए मैंने वन पे लेके गई हूँ मैं उसको, क्योंकि सॉफ्ट है ये तो आराम से, बहुत ही आराम से जूस निकल गया। अब आप देखिए <laughs> जिसके लिए मैं गुस्सा हो रही थी ना, ये मैंने गाजर डाला है ऊपर से और मैंने पूरा गाजर डाला है, उसको काटा नहीं है। और देखिए कितना बढ़िया जूस निकला है। और इस टाइम पे ना मेरी खुशी का ठिकाना नहीं था, मैं बहुत खुश हुई क्योंकि मुझे सर्दियों में पीना था गाजर का जूस, अपनी हेल्थ बनानी थी मुझे। और यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से ये गाजर का जूस निकल रहा है, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो सेकंड टाइम मैं बहुत खुश हुई उस Juicer से। एक तो ये मेरे बजट में मिल गया मुझे, three thousand two nine something का था ये, टू नाइन टू फाइव इस तरीके का कुछ रेट था, मतलब थ्री थाउजेंड के अराउंड इसका प्राइस मुझे पड़ा, जो कि ठीक ठाक था, रीज़नेबल प्राइस था और बहुत ही बढ़िया जूस निकल रहा था। और सेकंड टाइम वेस्ट में से भी मुझे ज़्यादा जूस नहीं निकला। तो आप देखिए अभी मैंने इसमें डाला है खीरा, तो खीरा कितने बढ़िया से निकल जाता है। उसके बाद मैं आपको लास्ट में गाजर का भी जूस निकाल के दिखाऊंगी, जो आपको भी देख के मज़ा आ जाएगा। यहाँ पे बीट रूट का जूस देखिए कितने बढ़िया तरीके से निकल रहा है। तो इसमें आप कोई भी फ्रूट्स, वेजिटेबल्स कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आगे भी काफ़ी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का जूस निकालने वाली हूँ। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं ज़रूर आपको उसकी वीडियो बना के दिखाऊंगी। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये Juicer, आप चाहें तो इसको ले सकते हैं, बट अगर आपका बजट थोड़ा सा ऊपर आप जाना चाहते हैं तो आप कोल्ड प्रेस जूस भी ले सकते हैं। बट इस टाइम पे मुझे ये अच्छा लग रहा है, मेरा पर्पस फुलफ़िल हो रहा है। तो यहाँ देखिए आप, अब ये अपनी परफॉर्मेंस दिखाएगा, इतना बढ़िया जूस निकल रहा है यहाँ से।
ये हो गया स्टार्ट।
एक बार और देखिए आप, क्योंकि मुझे इतना मज़ा आ रहा था। तो बहुत ही अच्छा है ये Juicer, आप ले सकते हैं इसको। और यहाँ पे देखिए हमारे गाजर और बीट रूट का जूस तैयार है। अब सर्दियों में हम बनाएंगे अपनी हेल्थ, तो आप लोग भी अपनी हेल्थ बनाइए, अच्छी अच्छी चीज़ें खाइए। I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइए मेरे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।